अस्सलाम वालेकुम आज हम आपके साथ शेयर करेंगे chicken masala बनाने की रेसिपी और इसके साथ में बनाएँगे Baghara Khana. तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले अब हम बना के तैयार कर लेंगे chicken masala.
तो चलिए सबसे पहले अब हम एक भगोने में कुकिंग ऑयल ऐड कर लेंगे। तो फ्लेम भी ऑन कर लेंगे साथ में ही और इसमें अब ऐड करना है प्याज, चार मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज ऐड कर लेंगे। बिल्कुल बारीक कटी हुई रहना प्याज। तो प्याज को हम हल्का सा कलर चेंज होने तक तल लेंगे। तो ये देखिए प्याज का जो कलर है अब हल्का सा चेंज हो गया, ज़्यादा डार्क ब्राउन करना नहीं है। तो प्याज का जैसे ही कलर चेंज होगा अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे दो टेबलस्पून। तो अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करने के बाद में हम इसको कुछ सेकंड्स के लिए तलेंगे प्याज के साथ में। और इसके बाद में ऐड करना है एक टीस्पून नमक। नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से लीजिए। लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे दो टेबलस्पून। तो मिर्ची आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर ले सकते। आधा टीस्पून हल्दी पाउडर। तो ये सब मसाले ऐड करने के बाद में इसको भी हम कुछ सेकंड्स के लिए तलेंगे। और इसके बाद में ऐड करना है चिकन। ये है एक किलो चिकन लेंगे हम। अच्छे से मिक्स कर लेंगे चिकन ऐड करने के बाद में। तो जैसे ही इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे उसके बाद में इसको ढक्कन से कवर करके मीडियम हीट पे पकने के लिए रख देंगे दस मिनट के लिए। और अगर आप लोग चाहें तो इसको मैरिनेट करके भी रख सकते हैं आधे घंटे के लिए, मिर्च, नमक, हल्दी, अदरक, लहसुन का पेस्ट ऐड करके। तो ये देखिए इसको दस मिनट तक अच्छे से पकने के लिए रख दिया था हमने ढक्कन से कवर करके। अब अच्छे से मिला लेंगे इसको। और अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, यानी कि एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर, बारीक कटा हुआ कोतमीर और चार स्लिट की हुई हरी मिर्च। पानी ऐड कर लेंगे दो ग्लास। तो पानी ऐड करने के बाद में अब हम ये अच्छे से मिला लेंगे और इसके बाद में इसको ढक्कन से कवर करके मीडियम हीट पे पकने के लिए रख देंगे बीस से पच्चीस मिनट के लिए। तो ये देखिए अब बीस से पच्चीस मिनट हो जाने के बाद में हम इसको फिर से भून लेंगे ढक्कन निकाल के। तो मीडियम हीट पे पाँच मिनट के लिए भून लेना है। और जब पाँच मिनट हो जाएंगे अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ कोतमीर और दो से तीन स्लिट की हुई हरी मिर्च। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद में अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे और इसको सर्व कर सकते प्लेन राइस, रोटी और Baghara Khana के साथ में। ज़रूर ट्राई करके देखिए इस रेसिपी को, क्विक और आसान रेसिपी है।
और पानी जो है आप लोग अपने हिसाब से इसके अंदर कम या ज़्यादा कर ले सकते हैं। अगर ज़्यादा मतलब पतला सालन होना है तो पानी की क्वांटिटी जो है थोड़ी सी बढ़ा ले सकते। तो ये देखिए अब हम इसको डिश आउट कर लेंगे। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ कोतमीर ऐड करेंगे इसके ऊपर से।
Chicken masala रेडी कर लेने के बाद में अब हम बना के तैयार कर लेंगे Baghara Khana.
ये बनाएंगे हम एक किलो चावल का Baghara Khana. तो इसके लिए लेंगे हम एक किलो सोना मसूरी राइस। अगर आप लोग चाहे तो ये बासमती चावल के साथ नहीं बना ले सकते, जैसे आप लोगों की चॉइस हो। तो सबसे पहले हम चावलों को जब भी Baghara Khana बनाना हो आधे घंटे के लिए भीगने के लिए रख देंगे। तो चावल को पहले धोएंगे और इसके बाद में आधे घंटे के लिए भीगने के लिए रख देंगे। तो चलिए अब हम सबसे पहले भगोने में कुकिंग ऑयल ऐड कर लेंगे खाना बघारने के लिए। साबित गरम मसाले में लेंगे दालचीनी, लौंग, इलायची, शाहजीरा। दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज ऐड करेंगे। दो टेबलस्पून घी, तेज़पत्ता ऐड करेंगे, तीन से चार लेंगे। प्याज का हल्का सा कलर चेंज होने तक ये तल लेंगे हम। जैसे ही प्याज का हल्का सा कलर चेंज होगा अब हम इसमें हरा मसाला ऐड कर लेंगे। तो हरे मसाले में लेंगे हम बारीक कटी हुई कोतमीर, बारीक कटा हुआ पुदीना और हरी मिर्च ऐड करेंगे चार से पाँच। अदरक लहसुन का पेस्ट चार टेबलस्पून। नमक ऐड करेंगे चार टीस्पून। तो नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसके अंदर ऐड कर लीजिए। अब हम ये फिर से तलेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करने के बाद में ये फिर से तलना है। जैसे ही अदरक लहसुन का पेस्ट बादामी कलर में आ जाएगा हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो ये देखिए अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड करने के बाद में इसको अच्छे से तलना है। जैसे ही इसका कलर चेंज होगा अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे दो लीटर। एक किलो चावल के लिए दो लीटर पानी काफ़ी हो जाएगा। इलायची पाउडर ऐड करेंगे एक टीस्पून। अब ये अधन को पकने के लिए रख देंगे हम। जैसे ही अधन पकना शुरू हो जाएगा अब हम इसमें भीगे हुए चावल ऐड कर लेंगे। तो ये देखिए अब ये जो अधन है यानी कि जो बघार का पानी है वो पक रहा अब। तो अब हम इसमें भीगे हुए चावल ऐड कर लेंगे। तो चावल ऐड करने के बाद में अब ये पकाना है मीडियम हीट पे। और चावल पकने के दौरान हम बीच-बीच में चम्मच से हिलाते भी जाएंगे इस तरह से। तो चावलों में जितना भी पानी हमने ऐड किया है वो पूरा अच्छे से सूख जाने तक ये पका लेंगे अब हम।
तो ये देखिए, अब इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी बाकी रह गया। ये देखिए, जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, बिल्कुल थोड़ा सा पानी बाकी है। तो अब हम क्या करेंगे, ढक्कन से कवर करके इसको दम पे रख देंगे लो हीट पे पंद्रह से बीस मिनट के लिए ये। तो पानी जो है अच्छे से सूख जाएगा और चावल भी अच्छे से पक जाएंगे, यानी कि इसमें का जो पानी है वो पूरा अच्छे से सूख जाएगा, चावल भी अच्छे से दम हो जाएंगे। तो ये देखिए, पंद्रह से बीस मिनट में ही ये चावल अच्छे से अब दम हो गए। तो पंद्रह से बीस मिनट हो जाने के बाद में अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे। ये Baghara Khana बिल्कुल रेडी है अब सर्व करने के लिए। और अगर आप लोगों को ये चावल बनाने का अगर अंदाज़ा है तो आप लोग अपनी मर्ज़ी के हिसाब से भी इसको दम दे दे सकते।
तो ज़रूर ट्राई करके देखिए ये दोनों भी रेसिपीज़ को एक साथ में। रेसिपीज़ देखने के बाद में अगर अच्छे लगते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।